हेलो फ्रेंद्स विल्कम टो वाइफाइट डॉट कॉम चेंजिंग दवी ओफ लेंडिंग प्रिजन्स करेंट अपरेल सेकिंड वीक इन हिंदी इस वीडियो में प्रिजन कर रहे हैं करेंट अफेर सेकिंड वीक का जो जो आपके लिए इंपॉर्डेंट है इंटरनेशनल ने सब भी से हम इसमें कवर अप करेंगे और देखते हैं सारे के सारे जितने भी सेक्शन से उनको वन बाइवन और फ्रेंज अगर आपको वोकाब में प्रॉड्लम में था आप वोकाब 24 डाउनलोड कर सकते हैं यहां आपको मिलेगा डेली देहिंदूस एडिटूरियल और यह अला कुश्चन क्या है विच कंट्री एस डिकलेड़ एस थ्री मंथ इमर्जनसी फॉलविंग चर्च बॉंबिंग तो रिसेट्ली अभी कुछ नाप पहले ट्विंग चर्च में बॉंब गिनने के वज़ए से कई लोग की दैथ हो गई थी और वहां पर इस देश के अंदर इमर्जनसी लगा दी गई तीन मेने के लिए तो यह कौन से देश के अंदर हुआ है तो देखते हैं पहले न्यूज उसके बाद इसका अंसर सिसी डिकलेड़ थ्री मंथ स्टेट ऑफ इमर्जनसी इन इजिप्ट तो इजिप्ट वो देश है फ्रेंड जहां पर तीन मेने के ज़रूरी कि जो इजिप्ट है एक मेडिटीरिन कंटरी है यानि की मेडिटीरिन जो सी है उससे बाद है साथ में गाजा इस्ट्रेप इसराइल भी है इसके गल्फ ऑफ अकाबा रेड़ सी सुडैन लीबिया यह सब इसके नेबरिंग पार्ट हैं ओके तो यह सब भी आपको अस्रीलियन काउंटर पार्ट है यानि की टन्बुल ओके इन दोने ने कई सारे पैक्ट साइन करें तो यहान नियर बैज सिक्स एग्रीमेंट से इन ने साइन किये है जो कि काउंटर टेरियरिज्जम और ओपरेशन हुआ कॉपरेशन हुआ साथ में और भी कई सारे जैसे की railways और कई defense कई सारे तरीके के जो एग्रिमेंट्स हो हैं जो कि दोनों कंट्री के जो पैक्ट जो दोनों कंट्री के relation है उनको boost करने का काम करेंगे विच कंट्री अज नॉमाडिक elephant military exercise with इंडिया तो recently एक नॉमाडिक elephant exercise हुई थी यह कौन से देश के साथ में करी है भारत ने बहुत important question है तो देखते हैं news 12 इंडो-mongolian joint military exercise nomadic elephant held in Varang ओके तो यह मंगोलियन इंडो-mongolian joint exercise थी ओके मंगोलिया कहां पर एक sandwich country कि इसके चाइना और रश्या के niño का लिए कि मंगोलिया के लिए मंगोलिया के जो बॉर्डर है वो कजाकिस्तान के साथ share नहीं होती है अगर हम map देखेंगे तो आपको ऐसे लगए क्ये कजाकिस्तान में के साथ में share ही लेकिन आपको ध्यान रक्लाइं की वह नहीं करते है बहुत ही capital और सबसे बड़ी जो city है वो है उलन बतर यह इसकी सबसे largest और capital city है मंगोलिया की तो आपकर जो answer है वो है C which country is host is G20 G7 यहाँ पर G20 नहीं आएगा G7 आएगा digital ministerial meeting 2017 तो कौन सा country ने भी recently host करिये G7 digital ministerial meeting 2017 तो देखते है news G7 foreign ministers meeting held in Luka तो यह Luka कहाँ preference Italy के अंदर है तो Italy वो देश है जिसने इस meeting को host किया है okay digital ministerial meeting तो साथ जो बड़े देश है G7 foreign उनके सभी के foreign ministers आया थे आपे और यह G7 में कौन कौन से देश है friends यह आपको धान रखना ज़रूरी है okay जैसे कि जो दुनिया की industrialized democracies है बड़े बड़े देश हैं उनके बीच में था जैसे US, UK, Canada, France, Germany, Italy और Japan तो यह साथ देश हैं आपके सामने friends यह सभी G7 nations है which country has executed most number of people in 2016 तो 2016 के अंदर सबसादा फासी कौन से देश ने लगाई है लोगों को तो देखते हैं news, China, Iran, Saudi Arabia executed most people in 2016 तो अगर execution की बात करें friends तो चाइना ने इतने लोगों को execute किया है जितने दुनिया के बाकी सारे देशों ने मिलके किया है Iran ने 567 लोगों को किया है, Saudi ने 154 लोगों को किया है, ठीक है तो सबसे ज़ादा execution जो किया है वो चाइना ने किया है तो आपका जो answer है वो चाइना है, और यहाँ पर आपके लिए यह बात भी देखना है, जरूरी फ्रेंट्स की इंडिया की अगर अगर आपन बात करें तो इंडिया execution में ज़्यादा बिलीब नहीं रखता है ओके पिछले 10 सालों में अपने तीन ही execution, तीन लोगों को फासी दिये, जिसमें आपको नाम पता होंगे, उनके बहुत famous यह लोग थे, जैसे कि अजमल कसाब, और साथ में उसके बाद में याकूब मैनन, ओके, और धेनन जो है चैटर जी करके थे, उनको 10 sentence दिया गया, तो यह सब लोग थे, जिनके काफी, जो heinous crime करा है इन लोगों ने, heinous crime थेंका, जिसमेल कसाब, terrorist operation आपको पता ही, 2008 के अंदर, मुमें terrorist attack, कई लोगों की जान ली गई, इसी वज़े से government को, और अपने Supreme Court को यह verdict सुनाना पड़ा, otherwise India execution में बिलीव नहीं रखता है, अफजल गुर कई, 2016 के अंदर, अपने एक भी execution नहीं दिया है, इसके अलावा, 2004 से लेके, 2012 तक तो अपने एक भी, किसी को execute नहीं किया है, इस period के बीच में तो zero execution था, देखते हैं, अगला question क्या है, which country has signed a MOU with India to upgrade Indian railways, तो Indian railways को upgrade करने के लिए, इंडिया ने कौन से देश के साथ में, MOU sign किया है, recently, तो देखते हैं friends, the France-India impact to upgrade railways, जो France के minister है, state और transport के marine affairs के, okay, उन्होंने sign किया है, अपने सुरेश प्रभू के साथ में MOU, ताकि जा तोड़ा Indian railways का semi high speed rail बन सके, modernization हो सके, infrastructure developed हो सके, okay, safety को ध्यान में रख सके, इन सभी को लेकर, एक MOU sign किया है, इंडिया और France के बीच में, तो आपका जो answer है, वो है, इंडिया, France, यानि कि France आपका answer है, और साथ में आपको ध्यान रखना है friends, इंडिया ने Spain के साथ में भी काफी कुछ यह collaboration किया था, Talgo rail को लेकर, Talgo एक ऐसे train है, जो कि, इंडिया के fastest train, जिसको कह सकते हैं अपन, तो यह इसका, जो route है, दिल्ली और मुंबई, इसके बीच में इसको test किया गया था, जहां पे friends, काफी अच्छा है, इसका performance रहा, और 16 गंटे की जन्नी थी, वो इसने 12 गंटे में cover up कर दी, Talgo ने, ओके, तो Talgo train spin की है, फ्रांस की नहीं है, यह caution frame अप हो सकता है, क्योंकि, railways को लेकर बाद चल रही है, ठीक है, तो आपको ध्यानक नहीं, और यह जो track है, दिल्ली से बंबे वाला, यह 1400 km का track था, जो कि 12 गंटे में cover up किय टेस्ट जब इसको किया गया था, तैलको को, अब देखते हैं friends, नेशनल न्यूज, विशागा पत्नम वो सिटी है, जिसने इसको होस किया, तीन दिन का चिल्रन फिल्म फेस्टिवल था, ठीक है, यहाँ पर opening फिल्म थी, शानू, दॉप्टिमिस्ट, directed by the K&T शास्त्री, produced by the CFSI in 2016, which it is hosting NimCare World Health Day Summit 2017, तो NimCare के बारे मां है कि नॉन प्रॉपिट ऑगनाईशन जो कि 2009 में सेट अप करी गई थी, 2009 के अंदर, ओके चरिटेबल ट्रस्ट है, जो कि Government of Tamil Nadu के अंदर इसको रिजिस्टर आई है, ठीक है, इसके अंदर जो डॉक्टर्स हैं और जो यह help परते हैं जो underprivileged बच्चे हैं, लोग हैं, ओके उनको high quality healthcare की facility प्रोवाइड करते हैं, educate करते हैं लोगों को healthcare professionals को, तो एक बहुत अच्छी profit organization है NimCare, ओके तो NimCare World Health Day Summit 2017, अब्जर्व किया गया और कि कौन सेटी में इसको यह submit हुआ है, यह New Delhi के अंदर हुआ है, जहां पर present जो अपने ह शरी प्रणम मुखरजी उन्होंने inaugurate किया था इस summit को, और जो slogan था, वो था, unite for a healthy mind, तो यह भी आपको जहां रखना है, unite for a healthy mind, तो फ्रिंस दिखते हैं, next question, India is offered a new dash billion dollar line of credit specifically for defense purchases to Bangladesh, ओके तो इंडिया ने अभी offer करी है, nearly कुछ कई million dollar की एक credit, जो की defense purchase करने काम हैगी, किसके ल और साथ में आपके सामने options हैं और अभी पहले देखते हैं अपन ये news क्या है, बंगलेदेश PM शेक हसीना, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि बंगलेश की PM शेक हसीना है, वो विजिट पे थी अभी इंडिया के, तो यहाँ पर bilateral talk हुआ था, नेंदर मोधी के साथ म हैं, तो 22 agreements sign करें दोनों देशों ने, defense के में, nuclear energy में, cyber security में, media में, ओके, और यहाँ पे development assistance दी गई, इंडिया के दोरा 4.5 billion dollar की line of credit दिया गया, outer space के लिए, passenger और crew services के लिए, साथ में ही, इंडिया ने 500 million dollar की line of credit भी दी है, defense purchase के लिए, बंगलेश के लिए, तो आपका जो answer है friends, वो एह आपका answer है, साथ में friends, आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी के, अगर दुनिया के 2010 से लेकर 2014 की बात की जाए, तो दुनिया के जो 5 biggest exporter जो थे, weapon के, okay, वो US, Russia, China, Germany, और फ्रांस है, और अगर importer की बात की जाए, किन देशों ने सबसादा हतियार लिये हैं, ये 5 बड़ देश हैं, जिन्होंना हतियार इंपोर्ट करे हैं, ठीक है, अगर अपने इंडिया के बात करें, friends, तो 70% जो military hardware है, वो अपन इंपोर्ट ही करवाते हैं, और मेकिन इंडिया में हलाकि काफी काम हुए है, काफी push मिला है, defense को, और ऐसा नहीं है कि इंडिया कहीं पर भी export नहीं करता है, इंडिया export भी करता है, defense के जो materials है, अपने 22 countries है, उनको अपन एक्सपोर्ट करते हैं, जो defense के equipment होते हैं, friends, जिसके अंदर US, UK, Israel, Russia, सभी देश include है, ओके तो इंडिया काफी काम भी करता है, अपने defense के उपर, export के उपर, जैसे कि अगर अपन बात करें तो friends, जो flight control panel होते हैं, वो US को इंडिया देता है, जो transmitting tubes है, वो UK को देता है, मिग और सुकोई 30 के aircraft के spares, services भी Russia को provide करता है, ठीक है, इंडिया, कई सारे जो अपने चीतल helicopters है, चीतल, वो अफगानिस्तान को दिया है, उसने दुरूव helicopter दिया है, नेपाल को, कई सारे bulletproof jackets है kits हैं, जो supply करी हैं, सुकोई 30, मिग spares हैं, मलेशिया को provide करी है, तो ऐसे कई सारे चीज़े हैं, जो कि इंडिया ने export भी किया है, ऐसा नहीं, इंडिया सिर्फ एक import के ओपर धान दे रहा है, export पे भी दे रहा है, ओके, तो ये सब चीज़े हैं, जो कि आपको धानक नहीं है, इंडिया's first DNA bank for wildlife will be set up in विस city, तो DNA bank बनाये गया है, फ्रेंट्स एक wildlife के लिए, तो ये कौन से सिटी में बनाये गया है, ओके, तो इसको open किया गया है, फ्रेंट्स बरेली के अंदर, ओके, आपका जो answer है, वो C आपका answer है, तो ये North India का पहला first DNA bank है wildlife के लिए, विस city has recently host a national level summit on TB, तो TB के ऊपर एक national level summit organize करा गया, ये कौन से सिटी ने host किया है, तो देखते हैं friends, TB free India drive held in धर्मशाला, तो धर्मशाला जो कि हिमाचल प्रदेश के अंदर है, वहाँ पर इसको drive को organize करा गया, ओके, जो कि देश को TB free बनाने की बात की जा लिए, 2025 तक, तो आपको ये ध्या और साथ में friends कुछ बात है, और भी जो TB के बारे में आपको ध्यान रखने है, जैसे कि एक infection disease है, जो कि bacteria से होता है, bacteria, mycobacterium tuberculosis होता है, उससे ही होता है, जो कि majorly आपके lungs को effect करता है, body के बाकिये parts को भी करता है, लेकिन lungs को भी effect करता है, ठीक है, और अगर शुरू में जब TB भी होता है, तो कुछ time के लिए पता भी नहीं लगता है, इंसान को तो उसको अपने बोलते है, latent tuberculosis और air के मध्यम से भी ये फैलता है, भारत के वीर वैप पोर्टल बनाए गया था, रिसेंटले फ्रेंट जो की बहुत न्यूज में आया था, और राजना सिंग जी ने इसे इनागरेट किया था, ये वैप पोर्टल बनाए गया उन फैमिलीज के लिए जो की सोलजर की फैमिलीज थी, जोनों ने अपनी लाइफ लाइन ओव डूटी, लाइन ओन डूटी के उपर गवा दी है, देश में को जो शहीद हो गया है देश के उपर, ओके उन लोगो की फै वोड किया गया है, इसको नैशनल इंफोर्मेशन सेंटर के द्वारा और पावड बैदा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ओके तो SBI बैंक के द्वारा पावड है, तो आपका जो आंसर है वो B है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, पीम टू लाँच डिजिटल एग्जिबिशन चंपारन सकता है तो पीम ने रिसेंटली अभी लाँच किया था डिजिटल एग्जिबिशन चंपारन सकता है के उपर, ओके ताकि लोग को दिखा सके है कि कैसे नॉन वालेंस के थूरू भी कोई मूवमेंट हो सकता है, ओके तो यहां पर बापू को याद किया गया, काफी सारे चीजें डिजिटल एग्जिबिशन में दिखाई गई, जो की पुरानी चीजों के उपर बेस थी, ओके थीम था इसकी मूवमेंट अडर्टेकन बाइदा महत्मा गांदी, एस सैंचुरिय अगो, ठीक है और इसका टाइटल था बापू को करियान जली, विल बी के अंदर है, चंपारन सबसे बहले ध्यान रखे बिहार के अंदर है, तो उनके द्वारा लॉंच किया गया, उसके बाद में खेडा में, एमदाबाद खेडा, वहां पे भी लॉंच किया गया, 17 और 18 के टाइम पे, चंपारन सत्ताइगरा है, फ्रेंट्स पहला स्टार्ट क तो आपको ध्यान रखना है कि इस सत्ताइगरा है, वर्ट तो उस टाइम पे उसके आगया था, लेकिन ही मूवमेंट उनका पहला मूवमेंट था, चंपारन मूवमेंट, यहां पर आपको पता होगा कि इंडिगो के लेकर फोर्स किया जा रहा था, जो फार्मर्स थे उनको कि जो एक डाई थी, इंडिगो एक डाई थी, ओके तो जर्मनी के सस्ती डाई बनाने से काफ़े नुक्सवान हुआ, बिटिशस को इस डाई को लेकर, तो वो इशार है थे कि यह लोग इसके उपर कम पैसे दे इनको, यह लोग जो हैं अपनी खेतिवारी ना करके, डाई की खेतिवारी करें और उनको बिजनस प्रोवाइड करें, ठीक है, तो उस टाईम के उपर जो काफी इस टाईम के उपर और बाद में जो एक राजकुमार शुकला, ओके राजकुमार शुकला थे, जो कि एक मनी लैंडर ही थे, जो नोंने गाउं के लोगों को पैसा भी दिया किया, कई सारे commission of inquiry भी बिठाए गए, लेकिन बाद में महात्मा गांधी के इस movement के अंदर participate करने के बाद में ही, कई सारे action हुए, और Britishers को back, पीछे हटना पड़ा, और बाद में उन्होंने इसके ओपर अच्छे से काम किया, और कई सारे लोग भी थे, जो कि इस movement में गांध प्रसाद थे, तो कई सारे imminent आचार एक रिपलानी थे, तो कई सारे imminent लोग थे, जो कि इस movement में जुड़े वे थे, which state has started, दिन दयाल, रसोई, योजना, तो दिन दयाल, रसोई, योजना, कौन से state ने start कर रही है, जहाँ पर सस्ते में खाना प्रोवाइट किया जाएगा, जो प्रोवाइट कर जाएगा, उसी की तरच के ओपर ये food प्रोवाइट किया जाएगा, ओके तो आपका जो answer है, वो मध्यपरदेश है, विस City has hosted international convention on world homopathy day, तो world homopathy day पे international convention हुआ है, ये कौन से state ने host किया है, ओके तो सबसे पहले homopathy के बारे में जाना जरूरी है, होमोपैथी के जो founder थे, वो कोई Indian नहीं है, और ये जब event हुआ है international, ये 262 birth anniversary थी, कि इसकी founder जो थे homopathy के, Dr. Christian Fadrick एक German physician थे उनके दोआरा इसकी जो ये टेकनीक है medicine की इसको इजाद किया गया था इसको found किया गया था तो उनी की जो birth anniversary उसके ओपर एक convention किया गया और ये New Delhi में करवा गया New Delhi ने इसको host किया है तो आपको चीज़े ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो World Homopathy Day और साथ में आपको founder कौन है ये चीज़ ध्यान रखना है साथ में ये आयूश ministry ministry of state for आयूश इन्होंने इसको organize करवाया है ठीक है तो साथ में आयूश के बारे में भी ध्यान रखना है आयूश ministry जो है वो 9th November 2014 को found करी गई थी और किस तीज़ के लिए कई सारे health care techniques है जैसे कि अपनी आयूवेदा, yoga, naturopathy, yunani, siddha और homopathy इन सभी को मिला के आयूश full form बनाए गए और इन सभी पे के ओपर काम किया गया पहले इस department का जो नाम था वो था तो ये सब information आपको धान रखनी है और इसकी जो theme थी वो थी enhancing quality research in homopathy through scientific evidence and rich clinical experiences तो ये इसकी theme थी विच पोर्टल लॉँच रोंदा, okay जोनो 250th anniversary of survey of India तो 250th anniversary के उपर survey of India के दोबारा कौन सा portal launch किया गया, तो देखते है नक्षा, portal launch by the Dr. Harsh Wardan on 258th anniversary of survey of India, तो नक्षा नाम का एक portal मनाय गया है, launch करा गया है, survey of India की 200th anniversary के उपर, okay तो आपका जो answer है, वो B है Ministry of Rural Development has released रूपीज करो to the state as a first tranche for the financial year 1718 under Manrega, तो कितने करोड रूपे center के दोवारा Ministry of Rural Development के दोवारा दिये गए under the Manrega project, okay तो देखते हैं news, रूपीज 23443 करोड release for Manrega for mission water conservation, okay तो Manrega के लिए जो Ministry of Rural Development है, इन्होंने इतना amount, okay इतना amount जारी क्या है, 23,443.09 करोड, ठीक है, और Manrega के लिए दिया गया है और यहाँ पर जो majorly focus करा गया है, वो water conservation को लेकर किया गया है, ठीक है, और यहाँ पर priority work force on water conservation measures, यह सब भी बहुत important है, okay कि water conservation यहाँ पर motive जादा रखा गया है Manrega के अंदर की इस चीज के ओपर जो basically काम किया जाए, what is the new number of centrally sponsored schemes तो नए, recently अभी नए जो centrally sponsored schemes है, उनका number घटा दिया गया है तो यह कितना number है, जो की नए number है तो देखते है news, the government reduced the number of centrally sponsored schemes to 28 umbrella scheme from 66, तो पहले 66 scheme थी, जो की central sponsored थी, अभी घटा के उसको 28 कर दिया गया है ओके, और यह recommendation आया थी, सब group थे, जो की chief minister on rationalization, तो उनके दोआरा आया थी है, और अब इसको central ने इसको लागू कर दिया है जिसमेरे 6 scheme होगी, वो core of the core होगी, जिनको agreement करना बहुत ज़रूरी है 20 core scheme होगी और 2 optional schemes होगी, तो आपका जो answer है, वो 28 है which country has launched sports partnership with India in Mumbai, तो recently sports partnership announce करी गई थी इंडिया के साथ में Mumbai में एक country नहीं जहां पर सचिन तनलुगर और कई सारे लोग थे, तो यह कौन से देश ने करी है, तो यह Australia ने करी थे अभी recently जैसे कि आपको पता है कि Australia के जो PM है, टन्बुल वो इंडिया की विजिट पे थे, तो वहां पर सचिन तनलुगर भी थे, इस वाले समारों के अंदर और वहां पर दोनों ही देशों के बीच में sports partnership को launch किया गया, जहां पर चार जो areas है, athlete, coach training, development, sports science, sports governance, integrity, graduate participation, इन सभी के ओपर काम किया जाएगा, ओके, साथ में आपको धान रखना है कि जो union minister है, youth affairs और sports के, वो Vijay Goel है, ओके, तो आपका जो आंसर वो है, Australia, which city is host is India's first ever micro drama festival, तो micro drama festival कौन से city ने host किया है, तो देखते हैं news, India first ever micro drama festival held in Delhi, तो Delhi वो city है, जिसने इसको launch किया है, तो आपका जो आंसर है, वो B answer है, और X named Theopisoplasia, जिन्नोंने उनको माना जाता है, first actor in the Greek drama, 6th century के अंदर, ओके, तो उनके नाम पे long day event था, थेपिस, वहाँ पे screening हुई, 28 independent place हुए, इंदरा गांधी National Center for the Arts के अंदर, ठीके, तेटर ग्रूप था एक वरिक्ष, the festival marked the debut of the micro drama concept in India, ओर्गनाईस कराया था वरिक्ष ने, जो कि जो कि एक theater group है, और आपका answer new Delhi है, which state has launched e-seva app to provide information about the welfare schemes, तो जितने भी state के अंदर welfare schemes करी गई है, उन सभी के बारे में information देने के लिए एक state ने e-seva app launch करी है, तो ये कौन से state ने launch करी है friends, ये हर्याना के जो chief minister है, Manohar Lal Khattar, उन्होंने इसको launch किया है, mobile application है, और सभी लोग को information देने के लिए कि state ने कितने welfare scheme करी है, ये बताने के लिए इसको launch किया है, तो आपका जो answer वो है, हर्याना, ओके हर्याना आपका answer है, जिसके अंदर 200 schemes और 30 different departments के programs को implement करा गया है, which state has launched सुरक्षा app for women's safety, तो women's safety के लिए एक सुरक्षा app बनाया है, रिसेंटली एक state ने, ये कौन से state ने बनाया है, तो जो कर्नाटका के जो chief minister है, सिधार्च मया, उन्होंने इसको launch किया है, और कर्नाटका ने ये सुरक्षा app बनाया है, ओके, तो आपका जो answer है, वो है कर्नाटका, who has become the world most followed leader on Instagram, तो Instagram के उपर दुनिया में सबसे ज़्यादा follow, वो है कौन से leader के हैं, तो आपका जो answer है, वो है PM Modi, नरेंदर Modi वो परसर है, जो कि सबसे ज़्यादा follow किये जाते हैं Instagram के उपर, ओके, सबसे ज़्यादा, और Instagram के आए, फोटो शेरिंग एप है, फोटो शेरिंग एप है, फोटो शेरिंग एप है फ्रेंट्स, लास्ट येर मोधी थर्ड पे थे, और अभी सेकंड नमबर पर US President Donald Trump है, who will be the head of a panel to recommend regulation for virtual currencies, तो recently virtual currencies का काफी जोर चल रहा है, दुनिया में पिछले जो अपना first week में बनाया था, उसमें आपको bitcoins के बारे में आपने कार्फी इंफोर्मिशन दी थी, ओके तो bitcoins को लेके, regulations को लेके, एक पैनल बनाए गया, ताकि virtual currency को तोड़ा साथ देखा जाए, तो इसके headcon बनाए गया है, तो देखते है news, the government has decided to close the regulatory gaps to keep a check on virtual currencies including bitcoins and has set up a time-bounded interdisciplinary committee to determine an action plan for dealing with such currencies. Okay, to examine the existing framework for virtual currencies, the department of the economic affairs in the minister of finance has constituted an interdisciplinary committee chaired by the special secretary economic affairs Dinesh Sharma. Dinesh Sharma ji है, जो कि special economic secretary है, उन्हों को इसका head बनाए गया है, और अभी कौन सा framework है, जो इस पर काम कर रहा है, future में आपको कैसा काम करना चाहिए, ओकि ये सब चीजों के लिए ये committee बनाए गयी थी, और आपका answer है special economic secretary. अब देखते हैं, next question, which state has launched अधर्ना scheme, तो कौन सा स्टेटर जिसने अधर्ना scheme को launch किया है, recently देखते हैं इसकी news, अंधर CM launches अधर्ना scheme, तो जितने भी जो lower section of the society है, जो backward classes है, उनको upbringing के लिए, उनको all-round development के लिए, इस scheme को launch किया गया है, अधर्ना, a scheme for improving traditional occupation, ओकि जो traditional occupation है, उनको improve करने के लिए, जो की backward classes, इसके ओपर काम कर रही थी, तो उनको improve करने के लिए, scheme को launch किया गया है, friends, और यह आंधरा प्रदेश ने किया है, तो आपका जो answer है, वो B है, which state has launched, अमाकू वंदनाम scheme, तो यह अमाकू वंदनाम scheme, कौन से state ने launch किया है, यह एक mother-related scheme में, friends, एक tribute है, जो की program चला गया था, to pay tribute to mothers, ओके तो mothers को tribute दने के लिए, यह scheme को launch किया गया है, इसके अंदर government run जो schools है, उनके अंदर इसको introduce किया गया है, और इस scheme के अंदर क्या होगा, कि जो बच्चे होंगे, वो blessing लेंगे अपनी मदर के, और साथ मैं पदा पूजा भी करेंगे, यानि कि उनके वाश हर feet, उनके जो feet है, उनको वाश करना होगा, और उनकी blessing लेनी होगी, तो यह scheme launch करी है, आंदर परदेश नहीं, तो आपका जो answer है, वो है B, विच स्टेट है इस लाँच, दुर्गा वहिनी स्कौर्ड, तो कौन से स्टेट है, जिसने एक दुर्गा वहिनी स्कौर्ड लाँच किया है, ताकि जो लड़कियां है, उनको एक अच्छी safety मिल सके, और वहाँ पर लो उनको, युटीजिंग और किसी भी तरिकी का प्रॉल्लम को सामना ना करना पड़े, तो BJP Government of Haryana announced the launch of a दुर्गा वहिनी, पुलिस स्कौर्ड that would aim to stop harassment of women on public spaces, तो जैसे कि anti-Romeo squad बनाएगे UP के अंदर, वैसे हर्याना ना भी इस squad बनाई है, जिसका नाम दिया है दुर्गा वहिनी स्कौर्ड, ताकि women को औरतों को public spaces में जगे में वहाँ पर यह सब harassment का सामना ना करना पड़े, तो आपका जो answer है वो हर्याना है, भी आपका answer है, इन विच सेटी, Cisco has launched a global cyber range lab, तो जो कि US-based tech giant है Cisco, उसने रिसेंटली एक अपना global cyber range lab बनाया है इंडिया के अंदर, ताकि Indian firms को, government को, agencies को train कर सके, वर्ल्ड के जो भी cyber attacks होते हैं, उन सब चीजों से बचाने के लिए, तो ये गुरू ग्राम के अंदर, जिसका पहले नाम गुर्गाउं था, वहाँ इसको setup किया गया है, तो आपका जा answer है, वो है C, तो कितने आउटले बजट बनाये गया है, भीम के cash back और referral bonus देने के लिए, अगले 6 मिने के लिए, जैसे कि आप सभी को पता है, भीम एक अधार digital payment platform लाँच किया गया है, प्ये मोदी के द्वारा, जिसमें अगर आप अपना अंगुठा यूज़ करेंगे, थम यूज़ करके भी अपना payment कर सकते हैं, ओके तो यहाँ पे 75 टाउंशिप को cashless बनाने को लेके, और देश में digital payment को बढ़ावा देने के लिए, 126 वी anniversary थी, इसकी भीमरा वंबेट कर जी की, तो वहाँ पे नादपूर के अंदर इसको लॉंच किया गया, ठीक है यहाँ पे दो initiatives लॉंच करे गया, incentives लॉंच करे गया, एक तो cashback का और एक referral bonus का, जिसका आउटले 495 करोर रखा गया है अगले 6 मैने के लिए, तो आपका जो answer है, वह है C, 495 करोर, which company has adopted Harishal village in Maharashtra, to develop as India's first idle digital village, तो कौन सी company ने, international company ने adopt किया है, महarashtra का एक village जिसका नाम है Harishal village, ताकि उसको इंडिया का पहला idle digital village बना सके है, तो यह काम करने वाली जो company है, वह है Microsoft, Microsoft ने adopt करा है इस village को, तो आपका जो answer है, वह है A, Microsoft ने adopt किया है, The Green Tribunal, The National Green Tribunal has imposed a fine of rupees dash करोर ओनर, तिहरी Hydro Development Corporation Limited, तो National Green Tribunal ने imposed किया है, पचास लाग रुपे का fine THDC के उपर, यानि कि तिहरी Hydro Development Corporation Limited के उपर, okay, for disposing debris and muck, excavated out of construction road for power house of the, चामोली based, विष्णुगड, पीपल कोटी, Hydro Electric Project, ने तुदा अलक्रंदा रिवर, okay, तो अलक्रंदा रिवर के अंदर ये सब debris डालना, और वहाँ पर गंद की फैलाना, okay, और रोड बनाने के लिए काफी, वहाँ पर चीजों को disrupt करने के लिए, okay, excavate करने के लिए, इन सभी के वज़ज़ से National Green Tribunal, जो कि एक बॉड़ी है, जिसके चेर्मेन, okay, स्वातेंदर कुमार है, स्वातेंदर कुमार जिसके चेरपरसन है, National Green Tribunal, जिसका काम, greenery बनाया रखने का है, okay, देश के अंदर जो हारयाली है, इन्वार्मेंट है, रिवर्स है, इन सभी को पॉल्यूट ना किया जा सके, पेड़ों को ना काटा जा सके, गंदी की ना हो, फोरस्ट के अंदर, इन सभी का धानक ने का, National Green Tribunal का काम है, पॉलिशन का चेक करने का काम है, जैसे की जादा पॉलिशन ना हो, Mountain एरिया के अंदर, तो यहां पे इन लोगों ने फाइन लगाया है, 50 लाक रुपीज का, तो आपका जो आंसर है, वो है B, विच स्टेट है तारे जमी पर प्रोग्राम, तो कौन से स्टेट है, जिसने लांच किया है, तारे जमी पर प्रोग्राम, तो यह जार्खन पुलिस का इनिशेटिव है फ्रेंज, तारे जमी पर प्रोग्राम, जिसमें जो बच्चे हैं, जो कि नक्सल अफेक्टेड एरियास के अंदर है, उनको पढ़ाना, लिखाना, एंक्रेज करना, अच्छी जीवन जीने के लिए, और यह जो नक्सल आइट्स वाले, जो मोटिव, जो इनके तौर तरीके हैं, उनको छोड़ के अच्छी जीवन जीने के लिए, यह प्रोग्राम लांच किया गया, जिसका नाम है तारे जमी पर, तो आपका जो अंसर है, वह है जारखन, अब देखते हैं, फ्रेंट्स, ट्रेड और बैंकिंग से रेलेटेड न्यूज, इंडिया इस रिसेंटले साइंड आए, 175 million dollar loan agreement to support construction of high voltage transmission system with, तो इंडिया ने रिसेंटली एक 175 million dollar का loan लिया है, agreement लिया है, ओके, construction के लिए, high voltage transmission system के लिए, तो एक कौन से, organization से लिया है, ओके, तो देखते हैं news, इंडिया एन ADB sign 175 million dollar loan agreement for solar transmission system, तो solar transmission के लिए इंडिया ने, Asian Development Bank के साथ में, ये loan को sign up किया है, ओके, और आपका जो answer है, वो ADB है, Asian Development Bank, साथ में आपको ध्यान रखना है कि Asian Development Bank का जो headquarter है, वो Malilia के अंदर है, जो कि Philippines के अंदर है, purpose है, इसका social economic development, और member इसके 67 nations है, जो कि इसके member है, इस organization के ADB के, इसके chair person अभी तका ही को नकायो है, तो ये information आपको धान रखनी है, देखते हैं, next, which bank has collaborated with BSNL to upgrade bandwidth at all its branches, तो कौन सा bank है जिसने collaborate किया है, BSNL के साथ में ताकि वो upgrade कर सके अपनी bandwidth की सभी branches के अंदर, तो Kenera Bank है friends, जिसने ये type किया है, और ये public sector bank है, और इसका headquarter, जिसका headquarter कहां पर है, Bangalore के अंदर है, Kenera Bank का, और इसको established किया गया था, वो Mangalore के अंदर किया गया था friends, पहली बार, और 1906 में इसको established किया गया था, अभी इसके जो CEO है, वो Rakesh Sharma है, Rakesh Sharma इसके CEO है, राइटनाओ Kenera Bank है, और आपका answer है, इसकोशन का Kenera Bank, What is the limit on cash transaction, तो recently, गौर्मेंट ने क्या किया है, अभी रिसेंटली जितने भी cash transaction ने उसको पर limit लगा दी है, बैन on cash transaction in excess of rupees 2 lakh, will not be applicable to withdraw from a bank and post office saving account, the income tax department said, तो income tax department ने कहा है, कि आप bank से और post office के saving account से, 2 lakh रुपे से ज़राद का cash नहीं ले पाएंगे, ओके, और अगर इससे ज़राद कोई लेता है, तो इसके उपर 2 lakh रुपे के पैलिंटे लगाई जाएगी, ओके, तो डेटल मनी को बढ़ावा देने के लिए, cash को रोकने के लिए, यह सब करा गया है, जो कि बहुत अच्छा initiative है, और आपका आंसर है, 2 lakh रुपीज, विच बैंकर इस लाँच्ट हरूदया डेपोजिट स्कीम, तो हरूदया डेपोजिट स्कीम कोन से बैंक ने लाँच करी है, तो ESAF, Small Finance Bank ने लाँच करी है, शोशल डेपोजिट स्कीम, हरूदया डेपोजिट, और आपको धानक ना है फ्रेंड्स, यह जो स्कीम है, यह नाम जो इसके सजेस्ट कर रही है, प्रोजेक्स में काम करें, तो इसलिए यह स्कीम लाँच करी गई है, और करी गई है, C, यानि की ESAF, Small Finance Bank के द्वारा, तो कौन से बैंक के कस्टमर ने अभी जीता है, एक करोड अंदर दा कैशलेश स्कीम, तो Central Bank of India, कस्टमर विन वन करोड अंदर दा मोधी कैशलेश स्कीम, तो रिसेंटल फोटो बे आई थी, पेम मोधी के द्वारा, एक करोड रुपे का चेक देते वे, और ठीक है, और ये कौन से बैंक के कस्टमर ने जीता है, Central Bank of India के कस्टमर ने जीता है, जिन्होंने ट्रांजिक्शन किया है, 1590 खाओ, ट्रांजिक्शन वो रुपीज 1590 का करने पे, Central Bank of India के कस्टमर को, एक करोड रुपे का बोनस लक्की अमाउंट मिला है, PM मोधी के द्वारा, ओके, तू पॉपॉरलाइज डिटल पेमेंट्स, तो आपका जो अंसर है, वो है Central Bank of India, विच कंपनी है, अक्वाइड इबे इंडिया रिसेंटली, तो बहुत बड़ी नियूस थी फ्रेंट्स, एक इबे इंडिया को रिसेंटली, एक इंडियन कंपनी ने अक्वाइड कर लिया है, तो यह कौन सी कंपनी है, यह है Flipkart, ओके, Flipkart ने अक्वाइड किया है, इबे इंडिया को, तो आपका जो आंसर है, वो है Flipkart, और आपके वोगों को थोड़ी बहुत इंफ्रोमिशन और देना चाहूंगा, मैं Flipkart के बारे में फ्रेंट्स, यह 27 में found करी गई थी, इट पस founded by the Sachin Bansal and Binny Bansal, Sachin और Binny, ओके, दोनों Bansal लगे में हैं, तो इसका मतलब यह नहीं दोनों भाई है, दोनों में कोई relation नहीं है, दोनों ही IIT के alumni हैं, IIT से पासाओं थे और Amazon.com, Amazon के अंदर काम किया करते थे, और उस टाइम पर 12 साथ में इनों नहीं इसको छोड़ा, और Flipkart को स्टार्ट किया, और Flipkart जो रेजिस्टर्ट है, यह सिंगापूर में रेजिस्टर्ट अक्चुली, इंडिया में रेजिस्टर्ट नहीं है, और उन्होंने जो पहला प्रोडट बेचा था, वो भी Amazon का ही बेचा था, जिसका नाम था Living Microsoft to Change the World, तो यह उन्होंने पहला प्रोडट था, जो की बेजा था, जिसका नाम था Living Microsoft to Change the World, एक बुक थी, जिसको उन्होंने बेचा था, हैदराबास से, और राइट नाव उनके 33,000 से भी ज़्यादा, लोग है, जिन्होंको उन्होंने employment दे रखा है, ठीक है, और इसका headquarter बैंगलोरो के अंदर है, दोजा साथ में, जैसे कि मैंने आपको बताया है, दोजा साथ में यह found हुई थी, और यह आपको ध्यान रखना है friends के, कई सारे subsidiaries है, जो कि कई सारे companies को इन्होंने खरीजा है, जैसे कि मैं तरह हुआ, जैबाउं हुआ, फोन पे हुआ, और अभी ebay भी हो गया है, साथ में e-card, इसको भी इन्होंने acquire कर लिया था, तो कई सारे companies को acquire करके flip card देश का, अगर Indian company के बात करेंगे तो सबसे बड़ी company बन चुकी है, online, e-commerce company बन चुकी है, और recently इन्होंने, जो Microsoft है, ebay है, यहां से कई सारे funding भी raise करी थी अभी, जिससे इनको काफी drift मिला है, अपने काम को expand करने के लिए, which bank has collaborated with the postal department, to promote cashless transaction, तो कौन से bank ने अभी collaborate किया, पोस्टल department के साथ में, ताकि वो अपने cashless transaction को बढ़ावा दे सके, तो SBI वो बैंक है, जिसने साथ में हाथ मिला है, cashless transaction को बढ़ावा देने के लिए, पोस्टल department के साथ में, तो आपका जो answer है, वो है C, SBI, which one of the following recently got, RBI node for e-wallet, तो recently एक company है, जिनको RBI का node मिल गया है, e-wallets के लिए, अब e-wallets के लिए, वो company, जो बाकी company इसको टक्कर देगी, वो होगी, pay ATM, और साथ में free charge, ओके और जिस company को मिला है, वो है Amazon India, ठीक है, तो Amazon है, जिसने एक साल पहले इसको लिए apply किया था, Reserve Bank of India में, और अभी इसको e-wallet के लिए license मिल गया है, Bank Board Bureau recently launched GRAF for public sector banks, What does the term R stands in GRAF, ओके तो Bank Board Bureau ने भी recently launch किया था, GRAF और Public Sector Bank, ओके ताकि जो Public Sector Bank है, वो Private Sector Bank के साथ में competition कर सके, ओके जितना हो सके, वहाँ पर अच्छा सा business फैला सके, तो इसी चीज़ को लेके, कई सारे चीज़ों को लेके, Public Sector Bank को help करने के लेकर, इसको बनाए गया है, और यहाँ पर जो, फुल फॉर्म में GRAF की वहाँ, Governance, Reward and Accountability Framework, ओके, Governance, Reward and Accountability Framework, GRAF, तो आपका जो answer है, वो है reward, D आपका answer है, तो देखते हैं फ्रेंस, next news क्या है, Indian Academy of Highway Engineers, signed a MOU with which university to set up a center for advanced transportation technology and system, तो Indian Academy of Highway Engineers, इने sign क्या है MOU, एक university के साथ में, to set up a center for advanced transportation technology and system, तो यह कौन सी university है, तो friends देखते हैं, पहले news देखते हैं, इन लाइन विद्टे मिनिस्ट्री आप रोट रांस्पोर्ट और हाईवे वीजन, तो आपका जो आंसर है, वो है university of new south wales, what was the threshold under the first phase of operation clean money, तो threshold क्या जारी किया गया है, पहला जो operation clean money, इसके first phase के अंदर, तो देखते हैं, news income tax department launches operation clean money second, तो प्रोप 60,000 people, तो जैसा कि पहले अभी demonetization हुआ था, तो वहाँ पे उसके बाद में operation clean money, नाम का एक operation launch किया क्या है, कि जिन लोगों ने पैसा वापस से black money को white money में किया है, cash में transaction किया है, ओके जादा खरीदारी करी है, उन सभी को इसके अंदर लाए गया था, रडार के बीच में और 60,000 लोग को प्रॉप करेगा वो, ठीक है, तो आपका जाँसर है वो है D, आप देखते हैं appointments, recently which one of the following has been appointed as UN messenger of peace by United Nations, तो recently UN जो messenger बनाए गई ही by the United Nations, तो UN messenger of peace किन को बनाया गया है by the United Nations, ओके बहुत बड़ा किताब है प्रेंट, जो की Secretary General जो United Nations के, Antonio Guttres, उन्होंने select करा है, Nobel Peace Prize winner, ओके मलाला यूसुफ जई को, ठीक है, जो की एक highest honor है, UN chief के द्वारा किसी भी global citizen को देने वाला, इसके अलावा और भी जो messenger रेपीश के, वो है Michael Douglas, Leonardo DiCaprio, Jen Goodwill, musician Daniel, यो-यो-मा, तो ये सभी लोग है जो की messenger है पीश के, तो आपका जो answer है वो है D, मलाला यूसुफ जई, मुक्ता दत्ता तोमर has been appointed as India's ambassador to which country, तो देखते हैं फ्रेंट न्यूज क्या है, मुक्ता दत्ता तोमर was appointed as a new India ambassador to Germany, तो जर्मनी की और इंडियन ambassador मनाए गई है मुक्ता दत्ता तोमर, ओके, तो आपका जो answer है वो है Germany, B आपका answer है, और ये रिसेंटली इन्होंने तीन साल बेले ट्रावल भी क्या था, Northern Uganda को, Democratic Republic of Congo को, ताकि वाँगे लोह को से मिल सके, refugees से, उनकी स्टोरी सुन सके, उनकी help कर सके, तो इसी चीज़ के इनको बनाया गया है UNHCR की Goodwill Ambassador, Which one of the following has recently been appointed as a RBA Executive Director, तो recently RBA Executive Director किन को appoint करा गया है, तो देखते हैं, News, the Reserve Bank of India has appointed Malvika Sinha, as a Executive Director, following the appointment of Kanungo, BP Kanungo as Deputy Governor, Okay, तो अभी जो बनाया गया है, वो Malvika Sinha को बनाया गया है, तो आपका जो answer हुआ, वो तो C हुआ Executive Director, लेकिन साथ में आपको ये भी धान रखना है, कि जो Deputy Governor बनाया गया है, वो कौन है, Kanungo है, Kanungo, तो दोनों ही चीज़ा आपके लिए important है, अभी रिसेंटली MD कौन बनाया गया है, Saraswat Cooperative Bank है, Saraswat Cooperative Bank Friends, सबसे largest Urban Cooperative Bank है, ओके, तो इनकी अभी एक woman है, जो कि first woman chief बनाया गयी, इंडिया's largest Urban Cooperative Bank की, तो ये कौन है, ये स्मिता संधाना, ओके स्मिता संधानी है, जो कि MD का charge लेगी, और इंडिया के largest, जो Urban Cooperative Bank है, इसकी head बनेगी, तो आपका answer है B, which one of the following has been appointed as a member, of Central Board of Direct Taxes recently, तो CBDT की recently, अभी एक appointment करे गए है, member ये कौन करे गए है, तो देखते हैं, न्यूज, अजित कुमार शिर्वास्तवा, और साबरी बातास्वली, नेम्ड एज न्यू CBDT chairperson, तो साथ में अजित कुमार है, और साबरी बातास्वली है, तो यानि कि B और C, आपका जो answer है, वो B और C होगा, तो यहाँ पे ऐसा option नहीं था, ठीक है, जो कि one of both होना चीए, बोथ B और C, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दोनों option नहीं था, हाला कि यहाँ पे दोनों ही क्या है, appoint करे गए हैं, किसके C, B, D, T के member, ठीक है, तो आपका जो answer हुआ, यह हुआ, नन of these, और देखते हैं, next question क्या है, अभी recently MD बनाए गए है, LIC के, appoint करे गए हैं, तो यह किन को appoint किया गया है, ओके तो देखते हैं, न्यूज सुनिता शर्मा और वेनु गोपाल, B, वेनु गोपाल को appoint किया गया है, is a MD, in LIC, तो दो post खाली थी कई टाइम से, और अभी सुनिता और वेनु गोपाल को appoint किया गया, MD, तो आपका जो आणसर है, वो है D, B और C, यहाँ पर B और C आना चाहिए, माप किजिगा यहाँ पर A और B बिल्कुल सही लिखावा है, D ही आपका आणसर होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर आने कि सुनिता शर्मा और वेनु गोपाल, दोनों का appoint किया गया है, पास साल के लिए है, ओके Department of Personal and Training के दोरा हूँ, महाबलेशवरा, रिसेंटली अपराउंट किया गया है, इनको MD, कौन से बैंके, ओके, तो महाबलेशवरा को रिसेंटली MD बनाए गया है, यह कौन से बैंके बनाए गया है, यह करनाटका बैंके बनाए गये है, CEO, करनाटका बैंके, तो आपका जो आंसर है, वो है करनाटका बैंक, यह बनाटका बैंक, यानि कि United Ration Development Program के, चीफ किन को बनाए गया है, तो UN के जो चीफ है, अन्टोनिय गुटरेज, उन्होंने जर्मन के, जो एक बहुत ही एक्सपीरियंस परसंट है, वोल्ड औरगनाजेशन के, ओके, एशिम, स्टेनर को अपॉइंट किया है, UNDP के चीफ, और प्रिवेस्लिए इन्होंने काफी काम भी किया वा है, United Nations Environmental Program जो है, ओके, वहाँ पे इन्होंने head किया था, जो कि Kenya में जिसका headquarter है, ओके, वहाँ पे इन्होंने काम किया है, तो काफी बड़े परसन है, इसलिए इनको appoint किया गया है, और आपका answer है, D, who has been appointed as a whole time member, of the insolvency and the bankruptcy board of India recently, ओके, तो whole time member किनको appoint किया गया है, इस board के अंदर, ये मकूलिता विजय वरगिया को appoint किया गया है, whole time member, तो आपका जो answer है, वह है, B, B आपका answer है, जिनको full time membership दी गई है, insolvency and the bankruptcy board of India की, New Delhi के अंदर, अब देखते हैं, अवर्ड से लेटेड़ कोशन, 64th National Film Award recently announced करे गए थे, friend जो कि आपके लिए important है, जिसके अंदर कई सारे चीज़ हैं, जो कि आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि best feature feature film का सव, जो कि एक मराठी movie है, उसके अलावा best actor, अक्षे कुमार, रुस्तम के लिए best actress, सुर्भी लक्ष्मी, जो कि एक, मल्यालम movie थी, ओके मल्यालम, मिनाना मिनांगू, तो इस movie की actress को, इस movie के लिए, सुर्भी लक्ष्मी को best actress का वोर्ड दिया गया, साथ में best Hindi film, निर्जा राम माधवन जी के दौरा, माधवानी जी के दौरा direct करी गई, और best director, राजेश जी को दिया गया, ventilator के लिए, ओके ये भी एक मानाथी movie थी, और best film social issues के लिए pink को दिया गया है, इसके अलवा आपको और कुछ जिसमें जो ध्यान रखने हैं, आपके लिए important है, वो the most friendly state, ओके उत्तर परदेश को दिया गया, क्योंकि यहाँ पर कई बार ऐसी, कई बार movies को tax free कर दिया जाता है, ठीक है, तो यह सारे चीज़े हैं, जो कि आप उधान रखने हैं, और आपके paper के लिए important है, अब देखते हैं friends, किन को Asian businessman, Business woman of the year, का award दिया गया, UK के अंदर, Asian business woman of the year का award, ओके तो यह British Indian educationist है, Asian businessman woman of the year का खिताब जीतने वाली, जो कि बिहार origin है, आशा, खेम का कोई award दिया गया है, तो आपका जो answer है, वो है B, तो UK यह चले गए थे, family के साथ में 1978 में तब, नहीं इनको English आय करती थी, नहीं इनके पास कोई जादा पैसा था, लेकिन उन्होंने अपने दम पे, काफी काम की education के अंदर, काफी लोगों को educate किया, और बनी है Asian business woman of the year, कौन से port को, top port का award दिया गया है, sanitation के बिहाफ के उपर, ओके तो हल्दिया port है, जो की Kolkata के अंदर है friends, Kolkata के अंदर यह port है, इसको best, या फिर first ranking दी गई है, okay sanitation के तौर के उपर, यानि कि सबसे साफ सुतरा यह port है, तो आपका answer है B, Krishikarman Award 2015-16 का, कौन से state को मिला है, for a commendable increase in a food grain production, तो food grain production अच्छा करने के लिए, एक street को Krishikarman Award दिया गया, यह कौन से state है, यह Himachal Pradesh है, ओके जिनको यह Award दिया गया है, तो आपका जो answer है, वो है Himachal Pradesh, B आपका answer है, अब दिखते हैं friends, sports related in important news, शाम कुमार कौन से sports related है, तो अभी recently Indian boxer है, शाम कुमार जिन्होंने gold medal जीता है, Thailand International, tournament के अंदर, bank कोंग के अंदर, ओके इससे पहले उन्होंने 2015 edition में भी gold medal जीता था, इस बार उनको final में जो की Olympic champion है, Hasan Boy, वो मिलने वाले थे लेकिन उनकी injury के वाज़े से उनको walk out मिल गया, और वो बन गया gold medalist, वापस से, ओके 49 kg weight category के अंदर, तो आपका जो answer है, वो है boxing, अभी recently NBA के दोवारा एक school setup किया गया है, first basketball school इंडिया के अंदर, वो कौन से team में setup किया गया है, यह Mumbai के अंदर setup किया गया है, जहाँ पे एक tuition based basketball development program चलाए गया है, Mumbai के अंदर, ताकि NBA इंडिया के अंदर भी अपना पैड जमा सके, यह इंडिया में अच्छे basketball player बन सके, तो आपका जो answer है, वो है Mumbai, Chinese Grand Prix कौन से player ने अभी recently जीती है, तो Lewis Hamilton वो player है, जिन्होंने Chinese Grand Prix जीती है, और यह Mercedes के driver है, ओके Lewis Hamilton, तो आपको ज्यान रखना है दोनों ही चीज़े, और आपका जो answer है, वो है C, Lewis Hamilton, उस्याना ग्रूप में हराया था, Bangalore के अंदर, ठीक है, अब India आगे बढ़ गया है, और अब World Group के play-off में, India खेलेगा, और यह कौन से sports में हुआ है, tennis के अंदर हुआ है, तो आपका answer है, tennis, कौन से team ने Asian School Hockey Championship जीती है, friends recently, तो India ने जीता है यह tournament, tournament, ओके, जो की Malaysia को हराया है, India ने 5-1 से final के अंदर, ठीक है, तो बहुत बड़ा tournament था है, इस्कूल के लिए और Asia School Championship जीती भारत ने है, तो यह आपका answer है, अब देखते हैं, अब देखते हैं, अब देखते हैं, और साथ में जो पहले former Chief Nister थे, उनके बेटी थे, तो आपका जो answer है, वह है, politician, अब देखते हैं, फ्रेंड्स, बुक्स रलेटेड इंपॉर्टन कोश्चिन्स, तो यह जो किताब लिखी गई है, यह इसके author कौन है, तो विरभपा मोयली, प्रेजेंट्स कौपी टो इस new book to the President, तो विरभपा मोयली, जो फॉर्मर यूनिन प्रेजेंट थे, सीने कॉंग्रेस लीडर है, उन्होंने एक किताब लिखी है, और प्रेजेंट को, यह पहली कौपी इसकी दी है, और इसके अंदर जो बताए गई है, वो क्याक्टर बताए गया, दुर्वपती का जो महाबारत में क्याक्टर है, उसके बारे में आपे डिस्क्राइब किया गया है, तो आपका जो आंसर है, वो है विरभपा मोयली, तो यह किताब जो है किन के द्वारा लिखी गई है, तो देखते हैं, तो आपके जो आंसर है, वो है अश्वनी कुमार, देखते हैं, नेक्स कुशन था, तो रिसेंटल एक आउटोबाइग्राफी लाँज करी गई हिट गर्ल के नाम से, तो यह किस की आउटोबाइग्राफी है, तो फ्रेंट सल्मान खान ने इस आउटोबाइग्राफी को लाँज किया, इनके काम को लेकर, तो आपका जो आउटोबाइग्राफी लाँज करी गई है, तो रिसेंटली मातोश्री नाम की बुक है, जो कि किनके दौरा लिखी गई है, तो यह जो अपनी एलस यानि की लोग सभागी जो स्पीकर है, सुमित्रा महाजन, उनके दौरा पैंडाउन करी गई है, और PM Modi ने इसको रिलीज किया है, तो आपका जो आंसर है, वो है सुमित्रा महाजन, विसेंटली बुक लाँज करी गई दौरा, तो यह कौन से बुक लाँज करी गई, और फ्रेंज आपको मैं कुछ और इंफर्मिशन देना चाहूँगा, दलाई लामा के दौरा, दलाई लामा किसी एक परसन का नाम नहीं है, फ्रेंज यह एक डैसिंग्नेशन है, ओके 14 दलाई लामा अभी राइट नाव है, जिनका जो नाम है, तेंजिंग्नेशन यह इनका एक्च्वल नाम है इन परसन का, ओके जो कि अभी 14 दलाई लामा है, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट मौंक है, जो गुलंग स्कूल होता है, जो कि तिबितियन, जो मौडन तिबितियन बुद्धिजम है, उनका एक स्कूल होता है, जहां पर जो हैड होते हैं, वो दलाई लामा होते हैं, ठीक है, 1959 में जो तिबित के अंदर जो प्रॉल्म क्रेट हुए थी, उस टाइम पर दलाई लामा, यह जो परसन है अभी, यह इंडिया के अंदर आ गए थे, क्योंकि इनको अपनी जान का खत्रा था, अपने तेजपूर पहुचे थे, यह आसाम के अंदर और इंडियन आर्मी ने इनको यहां पर काफी हल्प करी थी, चाइना के काफी ज़्यादा उब्जेक्शन के बाद में भी, तो चाइना ने उस टाइम पर अटाइक किया था तिब्बत में, और इनकों ने अपनी जान बचा के इंडिया आ गए थे, और यहां पर इन्होंने एक स्कूल भी खोला था, अपने धरमशाला के अंदर, गवर्मेंट अफ तिब्बत इन एक्जाईल, जिसको लिटिल लाहसा कहा जाता है, लिटिल लाहसा कहा जाता है, लाहसा सबसे के बड़ी सिटी और कैपिटल है, एडमिस्रिटिव कैपिटल है तिब्बत की, तो लिटिल लाहसा अगर कोशन आता है, तो आपको धान रखना है धरमशाला को कहा जाता है, और उसके बाद इनको नोबेल भी आवार्ड मिला है नोबेल पीस प्राइज मिला 1989 में दुनिया में गूमके इन्होंने तिबत के वैलफेर के लिए लोग के प्रॉलम्स के लिए काफी बाते करी लोग को बताया है उसी के बाद में United Nations ने कई सारे राइट्स तिबत के लोगों को दिये General Assembly ने तीन बार Resolution पास किया Okay, on the basis of General Assembly के जो रूल्स है उनके विहाफ है तो वहाँ पे कई सारे राइट्स दिये गए तिबत के लोगों के लिए तो यह सारे काम थे जो कि दलाय लाम ने प्रिजेंट दलाय लाम ने किया है और अभी जो इन्होंने बुक रिलीस करी है वह ओशन और ब्लू माउंटेन नाम की जो बुक है जो कि पब्लिश करी गई है Department of कर्मिक and अधियार कर्मिक अफेर्स in the presence of Chief Minister and other dignitaries तो यह बुक लाउंच करी गई है यहाँ पर इनके द्वारा So friends यह सारा important content था जो कि अपना second week of April से था और काफी important content है उम्मीद आपको पसंद रहा होगा So friends thank you and all the best